इस क्लास में हम बात करेंगे Osmosis के बारे में। Osmosis क्या होता है और Osmosis कितने प्रकार के होते हैं, इसमें वाटर का मूवमेंट जो होता है वो किस प्रकार से होता है, ठीक है। आइए देखते हैं इसको, Osmosis को। Osmosis क्या होता है कि movement of water, movement of water molecule from a higher concentration to lower concentration और from a high concentration to lower concentration is called osmosis. Osmosis क्या होता है? Movement of water molecule और solute molecule from a higher concentration to a lower concentration with with the help of semi permeable membrane is called osmosis, ठीक है। इसमें वाटर मॉलिक्यूल का क्या होता है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूव कर होता है, किसकी सहायता से, वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की सहायता से, ठीक है, एसपीएम के थ्रू। एसपीएम क्या होता है, ये एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होता है, इसके थ्रू जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो मूव करते हैं अपने हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर, ठीक है। और जो Osmosis होता है इसको दो भाग में डिवाइड किया गया है, फर्स्ट है Endosmosis, सेकंड है exosmosis, ठीक है। पहला है इसमें Endosmosis और सेकंड है इसमें exosmosis, ठीक है। Endosmosis क्या होता है, exosmosis क्या होता है, इसको देखते हैं। तो जितने भी वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, जैसे हम एक डायग्राम लेते हैं, डायग्राम के थ्रू देखते हैं इसको कि जैसे ये कोई ग्लास है, ठीक है, और इस ग्लास में क्या है, वाटर भरा हुआ है, इस ग्लास में वाटर के मॉलिक्यूल से भरे हुए हैं, ठीक है। अगर हम इस ग्लास में किसी पिचके हुए किशमिश को, ठीक है, या फिर किसी श्रिंक किशमिश को, ग्रेप्स को जब हम इसमें इंटर करते हैं तो ये ग्रेप्स क्या होता है, कुछ समय पश्चात हम देखते हैं कि ये फूल जाएगा, ठीक है। जैसे इसमें देखिए, हम किसी इसमें श्रिंक जो ग्रेप्स है इसको डालते हैं, ग्रेप्स, ठीक है, कुछ समय पश्चात हम देखते हैं एक घंटे बाद तो ये जो ग्रेप्स होता है ये स्वेल कर जाता है।
ठीक, कुछ समय पश्चात हम देखेंगे कि, कि ये जो ग्रेप्स है ये कैसा हो जाएगा, ये स्वेल कर जाएगा। ठीक है, जब ये स्वेल करेगा तो इसको हम कहते हैं स्वेल ग्रेप्स। यानी कि इसमें क्या है, इसमें जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं वो अंदर की ओर मूव किए हैं। जैसे इस किशमिश के बाहर जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं वो बहुत हाई कंसंट्रेशन में है, और इस किशमिश के बाहर क्या है, इसमें भी है वाटर मॉलिक्यूल्स, लेकिन इसमें जो बाहर है वो अंदर की ओर मूव कर रहे हैं। कहाँ मूव कर रहे हैं, इस किशमिश के अंदर, इस ग्रेप्स के अंदर जो है ये वाटर मॉलिक्यूल मूव कर रहे हैं। यानी कि बाहर से अंदर की ओर जब मूव करते हैं तो उसको कहते हैं हम Endosmosis. तो ये जो प्रोसेस चल रहा है किसका है, ये Endosmosis का है। ठीक है, ये क्या है, ये Endosmosis का है। यानी कि Endosmosis में क्या होता है कि जो वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो अपने हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूव करते हैं, यानी बाहर से अंदर की ओर मूव करते हैं। ठीक है, जस्ट इसका अपोजिट होता है exosmosis. जैसे इसमें क्या है कि जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं वो बाहर ज़्यादा है और अंदर की ओर कम है, तो यहाँ ये मूव कर रहे हैं। ठीक है, तो इसी का जस्ट अपोजिट होता है, देखते हैं उसको। यहाँ पर भी हमने क्या है, दो ग्लास लिया है और इस ग्लास में, इस ग्लास में भी हमने एक लेवल तक क्या है, पानी भर दिया है। और इसमें जब हम किसी पानी ही नहीं, ये इसमें क्या है, ये वाटर प्लस शुगर है। ठीक है, वाटर प्लस क्या है इसमें, शुगर। ठीक, यानी कि इसमें जो किशमिश के अंदर क्या है, केवल पानी है, और किशमिश के जो बाहर का एरिया है वहाँ पर वाटर भी है और शुगर भी है। यहाँ वाटर भी है और शुगर के मॉलिक्यूल्स भी है। जब हम इसमें इस किशमिश को डालेंगे इस शुगर सोल्यूशन में तो क्या होगा, जो किशमिश में का पानी होगा वो बाहर की ओर मूव करेगा, है ना। क्योंकि आप अभी देखे हो पिछले वाले में ही कि जो वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं ये अपने हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूव करते हैं। तो यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल कहाँ होगा ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जो होगा वो इस किशमिश के अंदर होगा, यानी कि इस ग्रेप्स के अंदर होगा। इसलिए क्या है कि अंदर से जो पानी है वो बाहर की ओर मूव करेगा, तो जब बाहर की ओर मूव करेगा पानी तो क्या होगा, यहाँ जो किशमिश है वो कैसा होगा, फिर से वो श्रिंक हो जाएगा। ठीक है, यहाँ जो किशमिश है हमारा ग्रेप्स है वो फिर से क्या होगा, वो श्रिंक हो जाएगा, यानी कि फिर से वो चिपका, फिर से वो पिचक जाएगा। ठीक है।
श्रिंक ग्रेप्स। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं क्या, exosmosis. ठीक है, exosmosis में क्या होता है, movement of water molecules from higher concentration to lower concentration. ठीक है, इसमें जो वाटर के मॉलिक्यूल्स है वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूव करते हैं, यानी कि पानी जहाँ ज़्यादा रहेगा वो हमेशा अपने कम की ओर गति करेगा। ठीक है, तो इसमें किशमिश के अंदर ज़्यादा था और किशमिश के बाहर कम था, तो किशमिश के अंदर से ये बाहर की ओर मूव किया है, यानी कि जब अंदर से बाहर की ओर वाटर के मॉलिक्यूल मूव करते हैं तो उसको हम कहते हैं exosmosis. ठीक है, ये होता है इसमें। तो ये समझ में आया कि नहीं? ये पहला डायग्राम है, ये दूसरा डायग्राम है इसी का, यानी कि जब कुछ समय पश्चात हम इसको देखते हैं तो ये पिचक जाता है। ठीक है, इस प्रकार से क्या होता है, वाटर का मूवमेंट होता है इसमें Osmosis में। ठीक है, तो Osmosis हमें लगता है आपको समझ में आ गया होगा कि Osmosis किसे कहते हैं। तो एक बार फिर से देख लेते हैं कि Osmosis क्या होता है। Movement of water molecule from higher concentration to lower concentration is known as osmosis. ठीक, depending of the depending on movement of water molecules. ठीक है, इसके अकॉर्डिंग इसको दो भागों में डिवाइड किया गया है, कौन कौन से हैं, Endosmosis and exosmosis. ठीक है, इंड किसे कहते हैं, ऐसे वाटर के मॉलिक्यूल्स जो बाहर से अंदर की ओर मूव करें। ठीक है, जो बाहर से अंदर की ओर मूव करते हैं उसे कहते हैं Endosmosis, और जो अंदर से बाहर की ओर मूव करते हैं उसे कहते हैं exosmosis. ठीक है, I hope you understand this topics, right. Next class में हम बात करेंगे कि जो Osmosis होते हैं वो कितने, मतलब हाँ, ऑस्मोटिक पोटेंशियल के बारे में और वाटर पोटेंशियल के बारे में कि वाटर पोटेंशियल क्या होता है और ऑस्मोटिक पोटेंशियल क्या होता है। ठीक है, थैंक यू।